Hello friends, welcome to my channel Parveen Silai centre. आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपकी कमीज़ कमर से लूज है, कमर से लूज हो जाती है तो उस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए। देखो, हमें उसमें इस तरीके से करना चाहिए, अपनी कमीज़ बिछा लेनी है उल्टी करके, उल्टे साइड से। ये मेरा बैक का साइड है, बैक की तरफ से मैंने बिछाई है इसको उल्टी करके। और इधर से मैं जहाँ पर से मेरे हिप के निशान है वहाँ से मैंने निशान लगाया है। और अब जहाँ से ये अब कमर है, जो कमर पे से ये मेरे लूज़ है, अब मैं यहाँ से इस पे निशान लगाऊंगी। देखो, ये यहाँ से मेरी फिटिंग के जो निशान है यहाँ तक उन्नीस है और उन्नीस के हाफ में करूँगी इसमें साढ़े नौ। बीच का जो निशान है मेरा साढ़े नौ पे आया है। एक निशान मैं बीच का भी लगा लेती हूँ। और अब मुझे यहाँ से पाँच इंच पे एक निशान और लगाना है और पाँच पे मुझे इस साइड लगाना है। और ऐसे आप आठ इंच की भी डट डाल सकते हो या नौ इंच की भी। मैं इसमें नौ इंच की डट डालूँगी। और आपको ऐसे निशान लगाने हैं बिल्कुल सीधे। और ये जो हमारी दूसरी साइड है यहाँ पर भी मुझे इसी तरीके से निशान लगाने हैं बिल्कुल सीधा करके। तो मैंने नौ नौ इंच के निशान लगाए हैं दोनों साइड। और अब मैं यहाँ से, ये मेरा कट है, यहाँ पे कोई निशान हमें प्लेट नहीं डालनी, बस दोनों साइड प्लेट डालनी है। और यहाँ से उठा के जब हम मशीन में रखेंगे तो पहले बारीक बारीक सी लेंगे कुछ दूर तक और फिर चौड़ी लेंगे और फिर लास्ट में आके फिर बारीक कर देंगे। तो हमें इस तरीके की इसमें डट डालनी है दोनों साइड। अब देखो मैंने डट डाल ली है इधर से और इधर तक। देखो दोनों साइड बारीक और बीच में थोड़ा सा गहरा करके मैंने सिलाई लगाई है एक पैर की। और दोनों साइड मैंने इसी तरीके की डट डाल ली है। और अब ये मेरी जो कमर की जो फिटिंग है बहुत अच्छी आएगी। और मैंने फ्रंट में कोई डट नहीं डाली, सिर्फ मैंने बैक बैक में डट डाली है। देखो ये इस तरीके से आई है। और ऊपर की साइड से थोड़ा हमें बारीक लगानी है और बीच में से थोड़ी गहरी, ताकि हमारा झोल ना आए और बहुत अच्छे से हमारी इसकी फिनिशिंग आएगी।